जय माता की सभी भक्तों को, कैसे हो आप सब? आशा करती हूँ कि सभी जो हैं सुरक्षित ही हैं और माँ जगत जननी माँ अम्बे की कृपा भी सदैव आपके ऊपर बनी रहे, दिल से कामना। तो आप सभी के प्यार से ही, माँ के आशीर्वाद से ही फिर एक नई वीडियो के साथ हाजिर हो गई हूँ। और आज की जो हमारी वीडियो है इसमें मैं आपको बताऊँगी कि अगर आप भी जो है नकारात्मक ऊर्जा से परेशान है, घर के अंदर जो है लगता है, महसूस होता है कि नकारात्मक ऊर्जा घूम रही है, या फिर आपको लगता है कि आपके घर में जो है किसी ने कुछ ऐसी नकारात्मक ऊर्जा छोड़ दी है जो निकल नहीं रही है, उसको निकालने के लिए और उस नकारात्मक ऊर्जा का कोई भी प्रभाव घर के किसी भी सदस्य पर ना आए, उसके लिए आपको एक उपाय बताने वाली हूँ। शुक्रवार की रात को आपने ये उपाय करना है। लगभग सात शुक्रवार अगर आप ये उपाय करेंगे तो घर की जो नकारात्मक ऊर्जा है, घर के अंदर जो दरिद्रता आ रही है, घर के अंदर जो प्रेत बाधा है, उससे आपको छुटकारा मिलेगा। सारी की सारी जानकारी इसी वीडियो में मिलने वाली है। मेरे साथ अंत तक बने रहना, तभी आपको सारी वीडियो समझ भी आएगी। अगर वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। चैनल पे नए हैं तो चैनल को ज़रूर Subscribe करें ताकि आप तक जो है वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले ही पहुंच जाए। नकारात्मक ऊर्जा जब घरे घर में प्रवेश करती है, उन्हीं लोगों के घरों में जो है नकारात्मक ऊर्जा आती है, उन्हीं लोगों के घरों में भूत प्रेत प्रवेश करते हैं जिनके घरों में देवी देवताओं की पूजा नहीं होती है या जिन लोगों के अंदर जो है देवी देवताओं के प्रति भाव नहीं होते हैं, जो सच्चे मन से जो है देवी देवताओं की आराधना नहीं करते हैं, या फिर कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनके घरों में जैसे देवी देवताओं की पूजा होती है पर वो सात्विक भोजन जैसे कि मांस वगैरह बहुत खाते हैं, सात्विक भोजन नहीं करते हैं, उन लोगों के घरों में भी प्रवेश होने के ज़्यादा चांसेस हो जाते हैं। शराब ज़्यादा पीते हैं, इस तरह की चीज़ों का ज़्यादा सेवन आपके घर में होता है, तब भी जो है इन चीज़ों से आपकी घर में नकारात्मक ऊर्जा खींची जाती है। दूसरा होता है कि अगर आपके घर में किसी ने कुछ करा कराई करके या कोई जादू टोना करके कोई नकारात्मक ऊर्जा भेजी हुई है तो वो भी आपके घर में जो है जल्दी से प्रवेश कर जाएगी। अगर आपके घर में देवी देवताओं का नाम भी नहीं लिया जाता है, पूजन भी नहीं होता है, पाठ भी नहीं होता है, तो ऐसे लोगों के घरों में भी नकारात्मक ऊर्जा जादू टोनों के माध्यम से भेजी जाती है। तो आज मैं आपको बताऊंगी कि आपको इन नकारात्मक ऊर्जाओं को घर से निकालने के लिए शुक्रवार के दिन कौन सा ऐसा उपाय करना चाहिए जिससे जो है आपके घर की जो नकारात्मक ऊर्जा है वो दूर भाग जाए और घर के कोने-कोने में जो है सकारात्मक ऊर्जा का वास हो जाए।
शुक्रवार का दिन जो होता है ये माँ लक्ष्मी का दिन होता है। इस दिन जो है माँ लक्ष्मी की अपार कृपा होती है और माँ लक्ष्मी का शुभ दिन मानने, माना जाता है। तो आज मैं आपको यही एक उपाय बताऊंगी जो उपाय आपकी हर तरह की मनोकामना भी पूर्ण करेगा। घर के अंदर अगर लक्ष्मी के ऊपर कोई भी ऐसी नकारात्मक ऊर्जा आपके घर में बैठी है, धन धान्य के ऊपर है, तो उससे भी आपको राहत मिलेगी। क्या करना है आपको जो है शाम के समय, संध्याकालीन समय जो होता है, सात बजे से लेकर आठ बजे के बीच में आपने ये उपाय करना है। आपने एक गाय का उपला लेना है, गोबर का जो उपला होता है, कंडा जिसको बोलते हैं, ये लेना है। इसको आपने जो है गैस पर गर्म कर लेना है। गर्म करने के बाद आपने एक प्लेट ले लेनी है या फिर एक मिट्टी का बर्तन ले लेना है, जिससे जैसे हम धुनी वगैरह करते हैं, मिट्टी के बर्तन जो है आपको कुम्हार से मिल जाते हैं, किसी भी दुकान से मिल जाएंगे, तो वो आपने लेने। अगर नहीं मिलते हैं तो आपने जो है प्लेट लेनी है, एक एक प्लेट पे आपने ये उपला रख देना है। उसके बाद आपने क्या करना है, पीली सरसों लेनी है। पीली सरसों जो होती है इससे नकारात्मक ऊर्जा दूर भगाने का मैं उपाय बता रही हूँ। आपने एक मुट्ठी जो है पीली सरसों ले लेनी है। अगर आपको लगता है कि घर के किसी सदस्य के ऊपर जो है नकारात्मक ऊर्जा है तो उसके हाथ से लीजिए, अगर नहीं तो घर की कोई गृहिणी ये ये उपाय कर रही है तो अपने हाथ से जो है आपने ये पीले सरसों की मुट्ठी लेनी है और इसको आपने मुट्ठी बंद करके उसके अंदर आपने तीन लौंग रखनी है। पूरे घर में उस मुट्ठी को हाथ में बंद करके घुमाना है और जो है माँ कालका का, माँ दुर्गा का, श्री बालाजी महाराज का ध्यान करना है, अपने इष्ट का ध्यान करना है और ये कहना है कि हमारे घर में जो भी नकारात्मक ऊर्जा है उसका नाश हो, उसको जो है दूर भगाने के लिए हे माँ मैं ये उपाय कर रही हूँ। आपने क्या करना है, अब अब आपने अपने घर के बाहर, दरवाजे के बाहर जो आपका मुख्य दरवाज़ा है जिससे आप अपने घर के अंदर एंटर करते हैं, मेन गेट है, उस गेट के बाहर खड़े हो जाना है और जो है उसके उस प्लेट को ऐसे रख के उसके ऊपर ये राई जो सरसों मैंने पीली वाली बताई है ये डाल देनी है। डालने के बाद जो है आपने इसका धुआं ऐसे ऐसे करके अपने घर के अंदर को करना है। हाथों से ये धुआं इस तरह से कीजिए ताकि ये धुआं जो है आपके घर के अंदर नहीं आपको प्लेट लेकर जानी है, आपने बाहर से जो है धुआं अंदर करना है और माँ कालका का, माँ दुर्गा का ध्यान करना है। ये कहना है कि मेरे घर में जो भी नकारात्मक ऊर्जा है, जो भी समस्याएं चल रही हैं, किसी ने कुछ ऊर्जा भेजी हुई है या घर में जादू टोना किया गया है, उसको दूर भगाइए। हे माँ मेरी ये पुकार स्वीकार कीजिए। अब आपने जो ये राख बची है आपकी, अब आपने ये प्लेट पूरी रात बाहर ही पड़ी रहने देनी है, उसका धुआं पड़ा रहने देना है। सुबह उठते ही आपको इस राख को उठाकर अपने डस्टबिन में डाल देना है और जो है ये उपाय लगभग सात शुक्रवार आपको करना है।
या फिर इकतालीस शुक्रवार, इक्कीस शुक्रवार करना है। आपके घर की सारी की सारी नकारात्मक ऊर्जा का नाश हो जाएगा। माँ की अपार कृपा घर के अंदर होगी, सब तरह के सुख समृद्धि और धन धान्य में बरकत होगी। आशा करती हूँ वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो लाइक करें, Share करें, कमेंट करें। चैनल पे नए हैं तो चैनल को ज़रूर Subscribe करें। जय माता।